नमस्कार, जय हिंद। तो देखिए, बम्पर रिक्रूटमेंट निकली है मल्टीपल सब्जेक्ट में। अब आप प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर और Associate Professor के लिए अप्लाई कर सकते हैं मल्टीपल सब्जेक्ट में और विदाउट फ़ी आप कर सकते हैं। तो अभी अप्लाई करिए। कैसे अप्लाई करना है सब कुछ आपको इसमें बताया जाएगा, तो वीडियो के अंदर आप बने रहिए, सब कुछ आपको इसमें इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। इससे पहले अब आप ले सकते हैं PAPER 1 का कंप्लीट कोर्स पीडीएफ नोट्स अपने व्हाट्सएप नंबर पे सिर्फ 599 के स्पेशल प्राइस में, जिसमें आपको मिलेगा unit 1 to 10 theory notes, previous year question, mock test, सब कुछ आपको कंप्लीट मिलेगा। आप PAPER 2 का ये सब्जेक्ट लिखे ये ले सकते हैं सिर्फ ट्रिपल नाइन के स्पेशल प्राइस में। पूरा कोर्स आपको डिटेल थ्योरी और प्रैक्टिस सेट के साथ आपको दिया जाएगा। ये ऑफर वैलिड है थर्टी फर्स्ट मई 2021 तक, तो आप जल्दी कर सकते हैं। सो, आप हमें कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप कर सकते हैं इस नंबर के ऊपर, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। या आप डायरेक्टली INSTAMOJO के डिजिटल स्टोर से जहाँ से जाके आप इसे डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो देखिए, ये जो वैकेंसी निकली है ये निकली है Christ deemed to be university में। देखिए, क्राइस्ट जो यूनिवर्सिटी है ये कहाँ पे है, ये बेंगलोर इंडिया में है। तो इसका जो लिंक है वेबसाइट का वो मैंने नीचे दे रखा है। तो ये वाली वेबसाइट है, यहाँ पे जाके आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो कैसे अप्लाई करना है देख लेते हैं एक बार। यहाँ पे ये लिखा गया है कि applications are invited for faculty position from eligible candidates at level of professor, associate professor and assistant professor. यानी कि असिस्ट, यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर, प्रोफेसर और Associate Professor यहाँ पे जो अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए ट्वेंटी मई 2021, इनकी 20 मई 2021 को ये पब्लिश हुआ था नोटिफिकेशन। सो यहाँ पे देखिए, ये जो क्राइस्ट यूनिवर्सिटी है ये है तो वैसे बेंगलोर में, लेकिन जो इसके देखिए कैंपस है वो कहाँ पे, इनका कैंपस है बेंगलोर में, लवासा पुणे में और एनसीआर दिल्ली में। तो इनके यहाँ पे कैंपस है। तो आप यहाँ पे जैसे आप अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे इन कैंपस में आप अप्लाई कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पे जॉब मिल सकती है। आपको बेंगलोर में, लवासा पुणे, एनसीआर दिल्ली में यहाँ पे जॉब मिल जाएगी easily. So it is following school and departments. अब देखिए इनके जो डिपार्टमेंट्स हैं तो वो कौन कौन से, देखिए school of science. School of science का मतलब देखिए यहाँ पे जो डिपार्टमेंट के नेम बताए गए हैं। अगर देखिए जैसे आप फिजिक्स से हैं, है ना, साइंस के जिनके सब्जेक्ट है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, स्टैटिक्स है, कंप्यूटर साइंस है, लाइफ साइंस है, तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। इंजीनियरिंग के जो स्टूडेंट, जो इंजीनियरिंग के हैं प्रोफेसर या असिस्टेंट प्रोफेसर, Associate Professor और टेक्नोलॉजी के, उसमें देखिए आपका सब्जेक्ट है electronics and communication, computer science and electrical and electronics. उसके बाद देखिए जो आर्ट्स वाले हैं, आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज़, अब देखिए उसमें आपके पास अगर इंग्लिश है, मीडिया स्टडी है, परफॉर्मिंग आर्ट्स है, थिएटर है, म्यूज़िक है, तो उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद देखिए बारी आती है यहाँ पे स्कूल ऑफ सोशल साइंसेस की, है ना, यहाँ पे देखिए आपका सब्जेक्ट अगर आपके पास है economics, psychology, international studies, political science, history, sociology, social work, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप कॉमर्स से बिलोंग करते हैं, कॉमर्स, फाइनेंस, अकाउंटेंसी, तो देखिए आपका सब्जेक्ट है कॉमर्स, प्रोफेशनल स्टडीज़, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। स्कूल ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट है, तो उसमें आप मैनेजमेंट अगर आपका सब्जेक्ट है, इसमें आपका सब्जेक्ट है मैनेजमेंट में फाइनेंस है, एचआर है, मार्केटिंग है, marketing operations, business analytics, data science, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद देखिए स्कूल ऑफ लॉ है, आर्किटेक्चर है, एजुकेशन है, है ना, तो आप इसमें देखिए इजीली अप्लाई कर सकते हैं। तो मल्टीपल सब्जेक्ट में ये निकली है वैकेंसी, तो आप इसलिए आप इसमें इजीली अप्लाई कर सकते हैं। तो अब देखिए बारी आती है यहाँ पे कि आपको एलिजिबिलिटी आपकी क्या होनी चाहिए। सो देखिए सबसे पहले बात करते हैं, तो जो भी इसमें बात करते हैं पहले असिस्टेंट प्रोफेसर की। अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई करते हैं तो देखिए इसमें आपके पास मास्टर डिग्री होनी ज़रूरी है विद 55% के मार्क्स के साथ, है ना, यानी कि आप कोई भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं लेकिन आपके पास मिनिमम जो मास्टर डिग्री है वो 55% के आसपास, वो 55% पूरा होना चाहिए। और दूसरा नंबर पीएचडी होनी चाहिए एज़ पर यूजीसी रेगुलेशंस। अब देखिए अगर आपके पास पीएचडी है तो आपको पहले फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा, लेकिन अगर आपके पास पीएचडी नहीं है, अगर आपने ugc net या जेआरएफ क्वालिफाई कर रखा है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा है ना पीएचडी एज पर यूजीसी रेगुलेशन। मान लीजिए आपने ugc net क्वालिफाई कर लिया तो आप अप्लाई करिए, जेआरएफ कर लिया तो अप्लाई कर सकते हैं, हो सकता है आपको भी यहाँ पे जॉब मिल जाएगी। अगर आपने पीएचडी किया है तो सबसे पहले आपको प्रेफरेंस दी जाएगी। उसके बाद बारी आती है Associate Professor की। अब देखिए मास्टर डिग्री यहाँ पे कॉमन है 55% और आपके पास पीएचडी होनी चाहिए एज़ पर यूजीसी रेगुलेशंस। और आपके पास देखिए मिनिमम 10 ईयर का आपके पास पीएचडी एक्सपीरियंस होना चाहिए, है ना, और मिनिमम 7 पब्लिकेशन, ठीक है, जर्नल्स होने चाहिए। यानी कि आपके पास देखिए 10 ईयर का पीएचडी एक्सपीरियंस हो या आपके पास 7 ईयर का एक्सपीरियंस हो, उसमें आपके पास 7 ईयर का पब्लिकेशन हो जिसमें आपका जर्नल छप चुका हो ऐसे करके, है ना, वो चीज़। तो बाकी जो क्राइटेरिया होता है वो है यूजीसी के अकॉर्डिंग। अब बारी आती है प्रोफेसर के लिए। वही देखिए 55% तो आपके चाहिए मास्टर डिग्री में, और आपके पास देखिए पीएचडी होनी ज़रूरी है। उसके बाद देखिए आपके पास कम से कम 16 ईयर, 16 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए पीएचडी में, है ना, वो चीज़। तो यहाँ पे पब्लिकेशन में देखिए 10 ईयर का आ जाता है, तो वही है रिसर्च स्कोर होना चाहिए यूजीसी के अकॉर्डिंग। यानी कि देखिए प्रोफेसर के अकॉर्डिंग भी आप कर सकते हैं अगर आपके पास ये सारी एलिजिबिलिटी है, एसोसिएट प्रोफेसर के लिए भी, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी। लेकिन देखिए बहुत सारे स्टूडेंट हैं, बहुत सारे टीचर्स हैं जो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई करेंगे। अगर आपके पास पीएचडी नहीं है, मैं फिर से कहता हूँ, आप फिर भी ugc net JRF qualify कर रखा है तो आप यहाँ पे अप्लाई इजीली कर सकते हैं। सो अब बारी आती है यहाँ पे देखिए पे स्केल की, आपको बेसिक पे दिया जाएगा जो यूजीसी नॉर्म्स के अकॉर्डिंग है। तो देखिए बहुत अच्छी सैलरी होती है, ऊपर से आपको देखिए एच आर ए मिलेगा, इनके आपको हाउसिंग रेंट अलाउंस यहाँ पे मिलेगा। जैसे मान लीजिए आप किसी अदर स्टेट से अप्लाई करते हैं तो आपके रहने के लिए कोई जगह नहीं है, आप कहीं पे रूम रेंट ले, रूम रेंट पे लेते हैं तो उसका पे आपका गवर्नमेंट करेगी, आपके सैलरी के साथ आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। और देखिए जो वर्क डे से या लीव वेकेशन है वो यूजीसी जो तय करेगा उसके अकॉर्डिंग आपको होगा। तो यहाँ पे जाके आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, तो इजीली आपको ये मिल जाएगा। सभी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप इजीली यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो जल्दी से अप्लाई करिए, बहुत अच्छी सैलरी है, काफ़ी कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा, तो आप अप्लाई इजीली कर सकते हैं। तो अगर आपको रेगुलर अपडेट चाहिए वीडियोस के लिए तो अभी सब्सक्राइब करिए Study Bharat यूट्यूब चैनल, साथ में बेल आइकन प्रेस करिए कि ताकि आपको ऐसे ही डेली नोटिफिकेशन मिलते रहें। सो टेक केयर, जय हिंद।